नमस्कार दोस्तों, टाटा कंपनी की इस शेयर का ज़बरदस्त वीडियो लाया हूँ, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। टाटा का यह शेयर दो सौ इक्यानवे रुपया से टूटकर अड़सठ रुपया पर आया है। आज इसे खरीदने की होड़ लग गई है और इसमें आठ प्रतिशत से ज़्यादा उछाल आया है। टाटा ग्रुप के सबसे सबसे सस्ते शेयर में शुमार टीटीएमएल के शेयर आज उछल रहे हैं। यह वही स्टॉक है जो सात रुपये से दो सौ इक्यानवे रुपया तक पहुँच गया था, आज अड़सठ रुपये के करीब ट्रेंड ट्रेंड कर रहा है। टाटा ग्रुप का संभवतः सबसे सस्ते share Tata tele services Maharashtra limited TTML में आज आठ प्रतिशत से अधिक की तेज़ी देखी गई है। शुरुआती कारोबार में यह आठ दशमलव एक छः प्रतिशत उछलकर अड़सठ रुपया तीस पैसा पर पहुँच गया था। आज यह चौंसठ रुपया दस पैसा पर खुलकर बुधवार यानी आज के दिन तक ये उच्च स्तर अड़सठ रुपया नब्बे पैसा तक पहुँच गया है। बता दें स्टॉक सात रुपया चौंतीस पैसे से दो सौ इक्यानवे रुपया तक पहुँच गया था। पिछले 22 साल में यह टेलीकॉम सेक्टर का शेयर आठ सौ पंद्रह दशमलव तिरपन प्रतिशत का मल्टी बैगर रिटर्न दिया है। इस साल अब तक 42 प्रतिशत से अधिक नेगेटिव रिटर्न दे चुका टाटा ग्रुप ग्रुप का यह शेयर पिछले पाँच दिनों में उतार चढ़ाव से जूझ रहा था। आज इसने लंबी छलांग लगाई है। पिछले एक महीने में इसने चार प्रतिशत से अधिक पॉजिटिव रिटर्न दिया है, जबकि पिछले छः महीने में बत्तीस प्रतिशत से अधिक का नुकसान कराया है। इस साल अब तक 25 प्रतिशत का झटका देने वाले इस स्टॉक का बावन हफ्ते का हाई एक सौ उनचास रुपया और लो उनचास रुपया पैंसठ पैसे है। दिसंबर तिमाही के मुकाबले टीटीएमएल को मार्च की तिमाही में नेट लॉस में मामूली कमी आई है। मार्च तिमाही में 277 करोड़ रुपए का घाटा हुआ है, जबकि दिसंबर तिमाही के मुकाबले रेवेन्यू भी कम हुआ है। कंपनी का मार्च तिमाही में रेवेन्यू दो सौ अस्सी दशमलव एक तीन करोड़ रुपए रहा। टीटीएमएल शेयर में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी चौहत्तर दशमलव तीन छः प्रतिशत है, वहीं पब्लिक शेयर होल्डिंग पच्चीस दशमलव छः चार प्रतिशत की है।